हेलो दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है सरलीकरण यानी कि simplification. तो हमारे पास सरलीकरण के दो अलग अलग क्वेश्चन हैं और इन दोनों क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आप क्वेश्चन में ध्यान दीजिए, इस क्वेश्चन में क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन में यहाँ माइनस है, प्लस है, फिर भागा है, फिर गुना है, फिर माइनस है, यानी कि एक ही क्वेश्चन में बहुत सारे संक्रियाएँ दी गई है, यानी कि अलग अलग तरह की संक्रियाएँ करनी है। तो जब अलग अलग तरह की संक्रियाएँ एक ही क्वेश्चन में हो तो उसे कैसे सॉल्व करते हैं, तो इसे सॉल्व करते हैं हम लोग बोडमास के नियम से, यानी कि B O D M A S. यह एक तरह का सरलीकरण का नियम है और इसका जो अर्थ है वो समझिए। तो देखिए बी से यहाँ ब्रैकेट होता है और ब्रैकेट तीन प्रकार का होता है। सबसे पहला स्मॉल ब्रैकेट होता है, उसके बाद करली ब्रैकेट, उसके बाद बिग ब्रैकेट। ये बी से हो गया। अब ओ से होता है, ओ मतलब ऑफ, ऑफ मतलब गुना होता है। फिर डी से डिवीजन मतलब भागा होता है, एम से मल्टीप्लिकेशन मतलब गुना होता है, ए से एडिशन मतलब जोड़ होता है, एस से सब्ट्रैक्शन मतलब घटाव होता है। तो ये छह तरह के संक्रियाएँ यहाँ होती हैं। तो जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, उसके बाद ऑफ को, फिर भागा को, फिर गुना को, फिर जोड़ को, फिर घटाव को। तो चलिए हम लोग बोडमास के नियम की सहायता से हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, देखिए आठ माइनस तीन प्लस पाँच भागा दस गुणा चार माइनस सात। तो देखिए सबसे पहले हमें सॉल्व क्या करना होता है, ब्रैकेट, यानी बी से ब्रैकेट। तो इसमें ब्रैकेट तो नहीं है। फिर आगे बढ़िए आप, वो है, वो मतलब ऑफ होता है, ऑफ भी यहाँ नहीं है। फिर डी है यानी डिवीजन है। तो सबसे पहले हम यहाँ इस क्वेश्चन में हम लोग डिवीजन को सॉल्व करेंगे, यानी कि भागा को सॉल्व करेंगे, क्योंकि हमें बोडमास के नियम से सॉल्व करना है। तो अब ध्यान दीजिए भागा यहाँ क्या है, हमें पाँच को भागा देना है दस से, यानी इस पार्ट को हमें सॉल्व करना है, क्योंकि पहले भागा को सॉल्व करेंगे। तो जो बचा हुआ पार्ट जो है उसे ज्यों के त्यों लिख देंगे, यानी कि हम आठ माइनस थ्री लिखेंगे, फिर यहाँ प्लस है तो प्लस लिखिए। अब पाँच को अगर दस से भागा देते हैं, देखिए पाँच को अगर हम बटा में दस लिखते हैं, क्योंकि दस का भागा लग रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पाँच से दस कट जाएगा दो बार में, और पाँच एक बार में, यानी कि पाँच से दस कट जा रहा है। इसके बाद जो क्रिया है गुना चार है तो उसे लिखिए गुना चार, फिर माइनस सात है तो माइनस सात लिखिए। अब हमें यहाँ जो नंबर मिल चुका है एक बटा दो मिल चुका है। आने की अगर फिर से सॉल्व करें, देखिए आठ माइनस थ्री लिखेंगे, आठ माइनस थ्री, फिर प्लस है तो प्लस लिखिए। यहाँ एक बटा दो है पाँच और दस को काटने के बाद, तो यहाँ एक बटा दो लिखिए, और फिर गुना चार है तो गुना चार लिखेंगे, फिर माइनस सात है तो माइनस सात लिखेंगे। अब देखिए हमें अगला ऑपरेशन किस चीज़ का करना है, बोडमास में देखिए हम लोग यहाँ तक सॉल्व कर चुके हैं डिवीजन तक। उसके बाद एम है यानी कि मल्टीप्लिकेशन है, यानी कि गुना सॉल्व करना है। तो गुना का पार्ट कौन सा है, एक बटा दो को गुना करना है चार से, यानी इस पार्ट को सॉल्व करेंगे।
तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए जो बचा हुआ पार्ट है उसे ज्यों का त्यों लिख दीजिए, आठ माइनस तीन लिख देंगे हम, और फिर प्लस है प्लस लिखेंगे। अब एक बटा दो को चार से गुना करेंगे तो देखिए यहाँ दो और चार कटेंगे, दो से अगर चार को काटेंगे तो दो बार में कट जाएगा, चार दो बार में कट जाएगा। अब जो ऊपर में बची हुई संख्या एक है और फिर गुना दो है, तो एक और दो को गुना करेंगे तो हमें दो मिलेगा, नीचे कोई संख्या नहीं है। फिर माइनस सात है तो माइनस सात लिखिए। अब हमें माइनस प्लस माइनस है, तो देखिए डी और एम को भी सॉल्व कर चुके हैं। अब हमारा ये है यानी कि एडिशन यानी जोड़ है, तो हम लोग इस पार्ट को सॉल्व करेंगे यानी जोड़ को सॉल्व करेंगे। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पे, यहाँ यहाँ प्लस है और आठ के पास कुछ नहीं है तो प्लस है, यानी कि दो नंबर्स यहाँ प्लस प्लस हैं, तो ये दोनों नंबर्स जुड़ जाएंगे। फिर माइनस थ्री और माइनस सात है तो दोनों माइनस माइनस जुड़ जाएंगे, यानी कि सेम तरह की साइन वाली संख्या जुड़ जाती है। तो देखिए आठ और दो जुड़ के दस हो जाएगा, और इसी प्रकार तीन और सात जुड़ के दस हो जाएगा, लेकिन इसके साथ माइनस का साइन लगा हुआ है तो यहाँ माइनस का साइन लगा देंगे। अब देखिए दस में से दस को घटाना है, दस माइनस दस करना है, तो जानते हैं जीरो हो जाएगा, तो इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो जीरो हो जाएगा। तो हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर चुके हैं। अब हम लोग सेकेंड क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए सेकेंड क्वेश्चन क्या है, नौ प्लस बिग ब्रैकेट यानी कि बड़ा कोष्टक है, फिर पाँच है, माइनस दो है, फिर महिला कोष्टक है जिसे करली ब्रैकेट भी बोलते हैं, फिर सात है, माइनस है, फिर स्मॉल ब्रैकेट है चार भागा दो, फिर तीनों ब्रैकेट से क्लॉज है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए इसमें भी हम लोग इस बोडमास के नियम का उपयोग करेंगे। तो देखिए सबसे पहले क्या करना होता है, ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। बट अगर यहाँ तीनों ब्रैकेट है, यहाँ तीनों प्रकार के ब्रैकेट अगर यहाँ है, तो सबसे पहले किस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे? सबसे पहले हम लोग छोटा ब्रैकेट यानी कि स्मॉल ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। उसके बाद हम लोग फिर मंझले ब्रैकेट यानी कि करली ब्रैकेट, फिर बिग ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, यानी कि क्रम से हम लोग सॉल्व करेंगे, स्मॉल, मंझला, फिर बिग ब्रैकेट। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले हमें स्मॉल ब्रैकेट को सॉल्व करना है, यानी कि इस तरह का जो ब्रैकेट होता है उसे सॉल्व करना है। देखिए स्मॉल ब्रैकेट यहाँ कहाँ है उसे ढूंढिए। तो स्मॉल ब्रैकेट यहाँ है, यानी इस पार्ट को हम लोग सॉल्व करेंगे, क्योंकि स्मॉल ब्रैकेट के अंदर का जो पार्ट है उसे सबसे पहले सॉल्व करते हैं। तो जो बचा हुआ पार्ट रहेगा उसे ज्यों का त्यों लिख देंगे। तो देखिए यहाँ तक के सारे पार्ट को हम लोग सेम उतार देंगे, यानी सेम लिख देंगे। उसके बाद इस पार्ट को सॉल्व करेंगे। देखिए नौ प्लस बिग ब्रैकेट पाँच माइनस दो महिला ब्रैकेट सात माइनस, उसके बाद इस पार्ट को सॉल्व करेंगे। हमें यहाँ चार को भागा देना है दो से, यानी कि चार बटा दो करेंगे। अब हमें ब्रैकेट को हटा देना है क्योंकि हम लोग इस पार्ट को सॉल्व कर चुके हैं, यानी कि स्मॉल ब्रैकेट को हम लोग हटा देंगे। अब डायरेक्ट हम इस माइले ब्रैकेट को लिखेंगे, यानी कि करली ब्रैकेट को लिखेंगे, उसके बाद फिर बिग ब्रैकेट को। तो यहाँ ध्यान दीजिए, अगर हम चार को दो से काटेंगे तो हमें दो बार में कट जाएगा, और यहाँ सिर्फ दो बचेगा। अब इस पार्ट को फिर से सॉल्व करते हैं। देखिए करना क्या है, अब हम स्मॉल ब्रैकेट को सॉल्व कर चुके हैं। स्मॉल के बाद हम लोग फिर इस मिडिल ब्रैकेट यानी कि इस मिडिल ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। तो यह मिडिल ब्रैकेट कहाँ है, देखिए यहाँ और यहाँ के बीच इस पार्ट को सबसे पहले आप सॉल्व करेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। नौ प्लस बिग ब्रैकेट पाँच माइनस दो, और इसके अंदर का पार्ट को सॉल्व करना है। तो अंदर में क्या है देखिए सात माइनस, यहाँ सिर्फ दो बचा हुआ है क्योंकि काटने के बाद यहाँ दो बचा हुआ है, तो सात में दो को कटाएंगे तो हमें पाँच मिलेगा। बट इसे अभी हम लोग इस मिडिल ब्रैकेट से बंद ही रखेंगे, उसके बाद फिर से हमें बिग ब्रैकेट को डालना है। अब हमें क्या करना है, देखिए फिर सिंप्लीफाई करेंगे, नौ प्लस बिग ब्रैकेट पाँच। अब यहाँ देखिए इस ब्रैकेट को हटाएंगे यानी इस मझले ब्रैकेट मिडिल ब्रैकेट को हटाएंगे, तो इसे हटाएंगे तो यहाँ दो गुना पाँच हो जाएगा क्योंकि यहाँ कुछ नहीं है तो गुना का साइन होता है। तो दो गुना पाँच कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। और इसमें जो साइन आएगा सो माइनस का आएगा क्योंकि दो के साथ माइनस है, तो यहाँ माइनस लिखेंगे। अब इसे हमें क्लोज करना है बिग ब्रैकेट से क्योंकि हम लोग इस ब्रैकेट को हटा चुके हैं, तो यहाँ बिग ब्रैकेट डालेंगे। अब हमें क्या करना है, लास्ट ब्रैकेट को सॉल्व करना है यानी कि इस पार्ट को सॉल्व करना है, यहाँ से यहाँ तक के पार्ट को। तो यहाँ नौ लिखेंगे, फिर प्लस है। अब पाँच में से दस को घटाएंगे क्योंकि बिग ब्रैकेट के अंदर पाँच माइनस दस है, तो पाँच में से दस घटाएंगे तो हमें माइनस पाँच मिलेगा यानी कि माइनस पाँच। तो देखिए अगर हम इस माइनस को बाहर ले आएँ तो क्या हो जाएगा, नौ माइनस पाँच, और इसका जो रिजल्ट आएगा सो नौ में से पाँच घटाएंगे तो चार आएगा। ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो ये तरीका होता है इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का, यानी कि सरलीकरण के क्वेश्चन को सॉल्व करने का। तो उम्मीद करते हैं आपको मेथड समझ में आ चुका होगा। तो अगर आप video से कुछ सीख पा रहे हैं तो video को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि हम इसी तरह का video बनाते रहते हैं जो आपके काम का हो। Thank you.